हैलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Ankit Vle में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देख सीखेंगे कि वृद्धा पेंशन का e-kyc आप कैसे करेंगे। तो चलिए यहाँ पे आपका क्या करना है, आपको अपना ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप करना है elabharthi. elabharthi टाइप करने के बाद यहाँ पे जो फर्स्ट वाला ऑप्शन दिखाई देगा elabharthi, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट होने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे देखिए elabharthi लिंक टू, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद लॉगिन विथ डिजिटल सेवा कनेक्ट, इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका पेज एक बार रिफ्रेश होगा और यहाँ पे बोला जाएगा कि आप अपने सीएससी आईडी से इसमें लॉगिन कीजिए। तो चलिए यहाँ पे हम अपना सीएससी आईडी फिल करके लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पे ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा को फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद साइन इन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद फिर से एक बार पेज ये रिफ्रेश होगा, तब तक वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बायोमेट्रिक फॉर elabharthi पेंशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। इस पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा फिर से एक बार पेज रिफ्रेश होगा। तो यहाँ पे देखिए अकाउंट, आधार और बेनिफिशरी आईडी, ये तीन ऑप्शन दिया गया है। तीनों में से आप किसी एक को सिलेक्ट करके केवाईसी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिए। फिर उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना जिस भी कस्टमर का e-kyc करना चाहते हैं उनका आधार नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद सर्च वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, इधर आपका सारा डाटा शो होने लगेगा। तो यहाँ पे date of birth, mobile number, female, male जो भी है देख लीजिएगा। उसके बाद वार्ड नंबर आपको सिलेक्ट करने को बोला जाएगा। तो यहाँ से आप उनका वार्ड नंबर सेलेक्ट कर लीजिएगा। वार्ड नंबर सेलेक्ट करने के बाद पेज एक बार फिर से रिफ्रेश होगा। फिर आपको क्या करना है, स्क्रॉल को नीचे करना है। स्क्रॉल नीचे करने के बाद डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है रेड कलर में, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ डेमोग्राफी ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक जैसे ही कीजिएगा पेज एक बार फिर से रिफ्रेश होगा। यहाँ पे फिर से स्क्रॉल को ऊपर करना है, गो फॉर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देना है और फिर से आपको ये नेक्स्ट पेज पे ले जाया जाएगा। यहाँ पे जाने के बाद क्या करना है, आपका जो डिवाइस है अपने डिवाइस को अपने सिस्टम में कनेक्ट कर देना है। तो चलिए यहाँ पे अपना डिवाइस जो है इसमें कनेक्ट कर देते हैं।
कनेक्ट जैसे ही कीजिएगा आपका जो डिवाइस है यहाँ पे शो होने लगेगा कि आपका कौन सा डिवाइस है। तो यहाँ पे देखिए मेरा मोर्फो है तो मोर्फो शो होने लगेगा। फिर उसके बाद इस चेक बॉक्स को क्लिक करना है, उसके बाद डिवाइस यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, फिर कैप्चर बायोमेट्रिक डाटा पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर दिए। इस पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका जो डिवाइस है उस डिवाइस में रेड कलर का लाइट जलने लगेगा। तो आप जिस भी कस्टमर का e-kyc करना चाहते हैं उनका फिंगर उस पर लगवा दीजिएगा। जैसे ही फिंगर लगेगा यहाँ पे ऑटोमेटिक कुछ शो होगा कि कैप्चर हुआ या नहीं। तब तक हम वेट कर लेते हैं जब तक हमारा शो हो रहा है। तो दोस्तों आप इससे तीन लोगों का केवाईसी कर सकते हैं, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन और विकलांग पेंशन का, ये तीनों का आप इसी पोर्टल से केवाईसी कर सकते हैं। तो चलिए हम वेट कर लेते हैं, अभी तक कुछ ऑप्शन नहीं आया है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए कैप्चर not data show हो रहा है। तो फिर से यहाँ से रिकैप्चर बायोमेट्रिक डाटा पे क्लिक करेंगे। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे देखिए मेरा यहाँ पे कैप्चर डन हो गया। तो ऑथेंटिकेट now पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए बायोमेट्रिक सक्सेस हो गया है। तो फिर से यहाँ से आप ऐसे ही ओके कीजिएगा, होम पेज पे आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो यहाँ आधार सेलेक्ट करके फिर से आप कस्टमर का आधार नंबर फिल कीजिएगा। यहाँ पे आधार नंबर फिल करने के बाद आ, फिर से सर्च वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। फिर से हम आपको एक बार बता दें कि इससे आप वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन और विकलांग पेंशन तीनों का e-kyc कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिर से आपको स्क्रॉल को नीचे करना है, गो फॉर पेमेंट पे क्लिक करना है। गो फॉर पेमेंट पे क्लिक करने के बाद पे फी पे आपको क्लिक कर देना है। पे फी पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका पेज एक बार फिर से रिफ्रेश होगा। यहाँ पे आपको C S C I D show होगा। फिर से आपको यहाँ पे आपको अपना सी एस सी I D का पासवर्ड फिलअप कर देना है। तो चलिए यहाँ पे अपना पासवर्ड फिलअप कर देते हैं। पासवर्ड फिलअप करने के बाद वैलिडेट पे आपको क्लिक कर देना है। वैलिडेट पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सी एस सी वॉलेट का पिन पूछा जाएगा। तो सी एस सी वॉलेट का पिन यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। फिर पे पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा देखिए मेरा पेमेंट सक्सेस हो चुका है दोस्तों। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिएगा। फिर से आपको बता दें कि वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन और विकलांग पेंशन तीनों का e-kyc आप यहीं से कर सकते हैं, वो भी घर बैठे बिल्कुल।